हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे बेडशीट का डिज़ाइन। तो इस डिज़ाइन से आप जैसे टेबल का कवर, कुशन कवर, पिल्लो का कवर या बेबी बेडशीट कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़े की मैंने कटिंग कर ली है। तो यहाँ पर ये दो दो इंच की स्ट्रिप्स मैंने कट की है। सारी स्ट्रिप्स हमारी सेम साइज़ की हैं। जैसे ये दो इंच है, ये भी दो इंच है, ये सभी एक ही साइज़ की हैं और ऐसे में हमें लंबे में लेनी है। तो सबसे पहले हम जैसे ये वाइट कलर की स्ट्रिप्स ली है, दो इंच है यहाँ से और यहाँ से भी दो इंच का ये ब्लॉक है, ये भी सेम साइज़ का है। तो इन दोनों को ऐसे रखना है, दोनों को सीधी साइड अंदर को रहेगी और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगी है। अब इस पीस को हमें इस तरह से खोलना है, यहाँ से ऐसे कर लेंगे और इसके बाद हमें ये वाइट स्ट्रिप्स लेनी है। इस स्ट्रिप्स को हमें यहाँ पर यहाँ तक सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद इसके बराबर हमें इस कपड़े को कट कर लेना है और ये पीस है, इसको ही इस तरह से खोलेंगे और ऐसे कर लेंगे। ये पीस इस तरह से बन गया है। इसके बाद हमें ये स्ट्रिप्स लेनी है ब्लू कलर की, तो ये हमारी यहाँ पर लगेगी, इसके बराबर कट कर लेंगे, ये यहाँ पर आ जाएगी। तो दूसरी स्ट्रिप से ये हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे। अब इनको सिलना है, जैसे ये स्ट्रिप्स है इसके साथ सिलेंगे। ये स्ट्रिप सिल दी है, इस स्ट्रिप्स को हमें इस तरह से ऐसे दबा देना है, यहाँ से यहाँ पर प्रेस भी कर सकते हैं। उसके बाद हमें ये स्ट्रिप्स यहाँ पर लगा देनी है सिलाई लगा के। इसके बाद ये हमें ये लाइट कलर का पीस लेना है, इसके बराबर इसको यहाँ पर सिल देना है। तो ये सिल दिया है, इसे हमें इस तरह कर लेंगे और उसके बाद यही पीस हमें यहाँ पर लगाना है। तो यहाँ पर हमें ये सिल देना है। तो ये पीसेस भी सिल दिए हैं। इसके बाद हमें ये पीस लेना है। यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो ये पीस है, इसको हमें यहाँ पर सिल देना है और उसके बाद ये पीस भी यहाँ पर सिल देंगे। तो ये पीस हमारा बनके रेडी हो गया है। यहाँ पर प्रेस कर लेनी है और प्रेस करने के बाद अगर थोड़ा थोड़ा कपड़ा आगे पीछे है उसे हमें कट कर लेना है। अब सेम साइज़ के हमें चार पीस बना लेने हैं। तो ये चार पीस मैंने बना लिए हैं। अब देखिए ये पीस हमारा जैसे इस तरह से मैंने कलर को चेंज कर दिया है। तो ये जैसे हमारा इस तरह से बना है। यहाँ पर ब्लू लिया है, ग्रीन लिया है और यहाँ पर रेड लिया है। इस तरह से हम कलर को बदल सकते हैं दूसरे पीस में, तो मल्टी कलर का हमारा बन जाएगा। इस साइड में हमें लाइट कलर ही रखने हैं। अब इन पीसेस को हमें सेट करना है। तो जैसे ये पीस है इस तरह से रखेंगे और ये दूसरा पीस है इसको इस तरह से रखेंगे और ये अगला पीस है।
और ये तीसरा पीस ऐसे लगेगा और ये इस तरह से एक डिज़ाइन हमारा ये बन जाएगा। अब इन पीसेस को हम जैसे इस तरह से भी लगा सकते हैं, लाइट कलर के हम अंदर रखेंगे इस तरह से, तो ये हमारा अलग एक और डिज़ाइन बन जाएगा। जैसे ये वाइट कलर है, यहाँ वाइट कलर में ही हम दूसरे कलर का भी लगा सकते हैं और कुछ। तो इस तरह से ये हमारा दूसरा डिज़ाइन बन जाएगा। अगर हमें जैसे बेडशीट बनानी है तो इस तरह से जैसे ये है हमारा पीस, इसको हमें इस तरह से रखना है। तो जैसे ये पीस इस तरह रखा है, दूसरा हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर ये पीस इसी के जैसे आ जाएगा और ये पीस इसी तरह लगेगा। इसी तरह बहुत सारे पीसेस बना लेने हैं और आगे आगे ज्वाइन करते जाना है। तो बहुत ही प्यारी हमारी एक बेडशीट का डिज़ाइन बन के रेडी हो जाता है। और इसी तरह अगर हमें जैसे ये डार्क कलर है अंदर को रखेंगे, ये भी हमारा इस तरह अंदर को आएंगे, तो इस तरह से भी हमारा ये अलग से एक डिज़ाइन बन के रेडी हो जाता है। तो ये डिज़ाइन हम बनाएंगे तो इनको जैसे रखा है उसी तरह सिल देंगे, ये इसके साथ सिलेंगे और ये पीस इसके साथ सिलेंगे। दोनों पीसेस सिल दिए हैं। अब इन पीसेस को इस पीस के साथ सिल देना है। यहाँ पर कॉर्नर ये ध्यान रखना है और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। सेंटर की सिलाई भी लग गई है। अब ये हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हो गया है। इस तरह से ये हमारा एक ब्लॉक बन गया है। यहाँ पर हमें कर लेनी है प्रेस, जिससे हमारा सारे जो सिलाइयाँ हैं एकदम अच्छे से बैठ जाएंगी। तो प्रेस करने के बाद ये हमारा इस मेजरमेंट में बैठा है चौदह इंच, फोर्टीन इंचेस, और इस साइड से भी हमारा ये फोर्टीन इंचेस है। फोर्टीन बाई फोर्टीन का ये हमारा ब्लॉक बना है। तो इसका हमारा जैसे बारह बाई बारह का कुशन कवर बन जाएगा। अगर आपको जैसे बड़ा बनाना है तो जैसे लाइट वाइट कलर है या कोई भी कलर इसमें से लें और दो दो इंच की साइडों में पट्टी दे दें चारों ओर, तो ये हमारा बड़ा हो जाएगा। तो अब अगर आपको जैसे बेडशीट बनानी है तो इस तरह के हमें बहुत सारे ब्लॉक्स बना लेने हैं और आगे आगे हमें ज्वाइन करते जाना है। तो जितनी बड़ी आपको बेडशीट चाहिए उस हिसाब से ब्लॉक बना लें और आगे आगे ज्वाइन करते जाएं तो हमारी एक बेडशीट बन के रेडी हो जाएगी। फ्रेंड्स, डिज़ाइन हमारा बन के रेडी है। डिज़ाइन आपको कैसा लगा, डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो में।